नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से by study app, by study channel या by study मंच पर आपका स्वागत है। हम पढ़ रहे थे अभी इससे पहले की क्लास में और हमारा टॉपिक जो चल रहा था वो चल रहा था बेटा कार्बोहाइड्रेट। मेन जो टॉपिक है वो था पोषक तत्व, फूड NUTRIENTS की हम बात कर रहे थे। और फूड NUTRIENTS में आपको बताया शुरू से क्या होता है फूड NUTRIENTS, कितने प्रकार के होते हैं ये, और इनके जो टाइप्स है उनको किस आधार पर डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, उनको बांटा गया है, तो ये हमने बताया। थोड़ा सा एक बार मैं दोहरा रहा हूँ उस क्लास को, पीछे आप देख सकते हैं, बट एक बार फिर से मैं उसको थोड़ा सा बता रहा हूँ कि कार्बोहाइड्रेट जो है वो उसका फर्स्ट यानी कि पहला पोषक तत्व था। हमने छह नहीं सात प्रकार के पोषक तत्वों का मैंने आपको नाम बताया था। पहला कार्बोहाइड्रेट था, दूसरा था वसा जिसे लिपिड कह रहे थे हम, तीसरा था प्रोटीन, चौथा था विटामिन, पांचवा था खनिज लवण, छह नंबर पे था जल वाटर, और सातवें नंबर पे था न्यूक्लिक एसिड यानी कि न्यूक्लिक अम्ल। इन सातों को हमने वर्क के आधार पर, कार्य के आधार पर बेटा हमने बांटा था कितने भागों में? तीन भागों में। पहला था क्या? पहला था कि कार्य के आधार पर ऊर्जा देने वाले, एनर्जी जो हमें देते हैं, ऊर्जा देते हैं, वो तीन है। पहला था कार्बोहाइड्रेट, दूसरा था वसा और तीसरा था प्रोटीन। उसके बाद में हमने बताया था दूसरे नंबर पे कि जो हमारी जैविक क्रियाओं को कंट्रोल करते हैं, यानी हमारे हमारी जो बायोलॉजिकल रिएक्शन जो हमारे शरीर में होती है उनको जो कंट्रोल करते हैं वो भी तीन थे। पहला विटामिन्स था उनमें, दूसरा कौन सा था? दूसरा था उसमें मिनरल्स यानी खनिज लवण, और तीसरा था बेटा जल वाटर। और उसके बाद सातवें नंबर का जो लास्ट बचता था उसका नाम था न्यूक्लिक एसिड। मैंने कहा था कि ये न्यूक्लिक एसिड एक ऐसा पोषक तत्व है जो हमें किसी भी खाने की या किसी भी पीने की वस्तु से हमें प्राप्त नहीं होता है। ये हमारे यानी कि हम ये कह सकते हैं जितने भी ऑर्गेनिज्म जो सेल होते हैं, जितने भी जीवित कोशिकाएं होती है, उन सभी के अंदर ये ऑलरेडी पहले से ही पाया जाता है। न्यूक्लिक अम्ल की चर्चा हम आगे टॉपिक में मैंने कहा था कि अगले टॉपिक में हम करेंगे। उस टॉपिक का नाम भी आपको मैंने बताया था, टॉपिक का नाम था साइटोलॉजी, जो हम पढ़ेंगे अभी। तो यानी कि हम उसके बाद में कह रहा था कि हमने उसमें पहले नंबर पे ये स्टार्ट किया कार्बोहाइड्रेट, जिसका नाम बेटा यानी दूसरा नाम जो होता है वो क्या होता है इसका? कार्बोज होता है। क्या होता है बेटा? कार्बोज। इसमें हमने बताया था कि भाई कार्बोहाइड्रेट जो होता है इसके अंदर तीन प्रकार के तत्व पाए जाते हैं। पहला जो तत्व होता है ये कार्बन होता है इसमें, दूसरा क्या होता है हाइड्रोजन, और तीसरा तीसरा होता है ऑक्सीजन। इन तीनों का मैंने अनुपात बताया था क्रमशः, यानी कि सी अनुपात एच अनुपात ओ, और वो था एक अनुपात दो अनुपात एक के रूप में। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है बेटा कि भाई किसी भी यानी कि कार्बोहाइड्रेट के एक अणु में जो अनुपात होता है वो कितना होता है, ये कई बार आ चुका है एग्जाम में बेटा, इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूं गौर देना आपको इस क्वेश्चन पे और ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि एक अणु कार्बोहाइड्रेट के अंदर कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना होता है। उसमें अनुपात आपको अलग अलग दिया जाएगा, दो अनुपात तीन अनुपात चार, जो भी है। जो आपको सही अनुपात देखना है वो देखना है एक अनुपात दो अनुपात एक के रूप में। अगर मैंने ये भी कहा था अगर हाइड्रोजन का नाम पहले आ रहा है तो फिर दो पहले होगा, फिर ऐसे रट के नहीं रखना हमें कि एक अनुपात दो अनुपात एक ही करेंगे, नहीं, अगर हाइड्रोजन पहले आता है तो फिर दो पहले रख देंगे हम, ठीक है। तो यानी कि उसके बाद हमने बात की थी कि भाई कार्बोहाइड्रेट की सबसे ज्यादा मात्रा किसमें होती है। तो अगर हम बात करें कि कार्बोहाइड्रेट की सबसे ज्यादा मात्रा, वैसे देखो सभी चीजों में खाने की जितनी भी चीजें होती है उनमें लगभग सभी में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, बट बात है कि सबसे ज्यादा किसमें, तो सबसे ज्यादा मैंने बताया था गन्ना और चकुंदर, दो चीजें होती हैं गन्ना और चकुंदर, उनमें सबसे ज्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है। अगर हम बात करें यहाँ अनाजों की तो अनाजों में सबसे ज्यादा ये होता है चावल में। अगर हम बात करें यहाँ पे सब्जियों की तो सब्जियों में सबसे ज्यादा होता है आलू में। और अब उसके बाद हम बात करें फ्रूट्स यानी कि फलों की, और उसमें होता है बेटा ये किसमें, इसमें होता है केले में, किसमें होता है केले में। उसके बाद में मैंने कहा था देखो लास्ट में हमने दो क्वेश्चन बताए थे और वो दो क्वेश्चन थे कि भाई सबसे पहला क्वेश्चन मैंने बोर्ड पे लिखा था आपके सामने कि भाई क्वेश्चन ये दोनों क्वेश्चन आए हुए हैं, इसीलिए मैंने बोर्ड पे कंप्लीट क्वेश्चन लिखा था और उसमें ऑप्शन भी दिए थे। पहला हमने क्वेश्चन था कि भाई सबसे ज्यादा ऊर्जा देने वाला, सबसे ज्यादा ऊर्जा एनर्जी देने वाला जो फूड एलिमेंट है वो कौन सा है, सबसे ज्यादा ऊर्जा हमें किससे मिलती है। अधिकांश लोगों का ऑफलाइन में जब क्लास लेता हूं अधिकांश बच्चों से पूछता हूं कि बेटा इसमें क्या आएगा, तो ज्यादातर बच्चों का 70 से 80% बच्चों का जवाब होता है सर कार्बोहाइड्रेट। बिल्कुल गलत है, कार्बोहाइड्रेट हमें ऊर्जा नहीं देता है, ये बात सही है, देता है मगर सबसे ज्यादा नहीं देता, देता है ऊर्जा मगर सबसे ज्यादा नहीं देता। और क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, सबसे ज्यादा कौन देता है। अगर सबसे ज्यादा पूछता है तो वहां आपको करना है वसा यानी कि लिपिड। मगर फिर कार्बोहाइड्रेट मैंने कहा था सेकंड क्वेश्चन, कार्बोहाइड्रेट कहां करना है हमें, कार्बोहाइड्रेट करना है। अगर क्वेश्चन पूछ ले कि भाई हमें तत्काल एनर्जी कौन देता है, तुरंत कौन देता है, और तो तुरंत वहां आपको करना है फिर कार्बोहाइड्रेट। मैंने कहा था प्लेयर्स जो होते हैं, धावक होते हैं, क्रिकेटर्स या फिर कुश्ती के जो प्लेयर हैं, जितने भी प्लेयर्स जो होते हैं वो उपयोग करते हैं कार्बोहाइड्रेट का। किसका करते हैं बेटा? कार्बोहाइड्रेट का उपयोग करते हैं। और कार्बोहाइड्रेट में भी मैंने बताया था किसका करते हैं, ग्लूकोज। किसका करते हैं? ग्लूकोज का। अब आगे हम स्टार्ट करते हैं। देखो एक और क्वेश्चन है, बहुत ही मोस्ट है, इंपॉर्टेंट है कि भाई कार्बोहाइड्रेट का परीक्षण, क्या भाई कार्बोहाइड्रेट का परीक्षण, जिसको हम सामान्यतः जांच बोल सकते हैं या फिर हम कह सकते हैं टीईएसटी टेस्ट।
कि भाई कार्बोहाइड्रेट का जो टेस्ट होता है, यानी कार्बोहाइड्रेट का जो परीक्षण होता है या कार्बोहाइड्रेट की जो जांच जो होती है, इसको किस नाम से जानते हैं? क्या कहा मैंने? कार्बोहाइड्रेट का परीक्षण या कार्बोहाइड्रेट की जांच या कार्बोहाइड्रेट का जो टेस्ट होता है इसे किस नाम से जानते हैं? तो बेटा वहां आपको करना है मोलासेज। क्या करना है? मोलासेज। याद रखना है कि कार्बोहाइड्रेट की जो जांच होती है उसे मोलासेज कहा जाता है। ये बिल्कुल याद रखने की बात है, बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है, अंडरलाइन कर लीजिए इस पे आप कि भाई मोलासेज आप लिख लीजिए इसे कि कार्बोहाइड्रेट का जो यानी कि परीक्षण होता है या जांच जो होती है उसे किस नाम से जानते हैं? मोलासेज के नाम से जानते हैं। किस नाम से? मोलासेज। आगे यदि हम बात करें कि भाई कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं, ये कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं इनको केमिकल यानी कि रासायनिक, रासायनिक संरचना के आधार पर इन्हें तीन भागों में बांटा गया है। किसके आधार पर भाई? रासायनिक संरचना के आधार पर इन्हें तीन भागों में बांट सकते हैं। हमने इससे पहले कार्य के आधार पर बताए थे कि कार्य के आधार पर भी ये तीन प्रकार के होते हैं, ऊर्जा देने वाले, जैविक क्रियाओं को पूरा करने वाले और तीसरा था अनुवांशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाने वाले। मगर यहां हम बात कर रहे हैं कि भाई रासायनिक संरचना के आधार पर ये कितने प्रकार के होते हैं, तो भी इनको हम सामान्यतः तीन भागों में बांट सकते हैं। और जनरल वे में यहां इनकी बात करें तो देखो ये कौन-कौन से होते हैं। यहां मैं बात कर रहा हूं रासायनिक संरचना के आधार पर, आधार पर कार्बोहाइड्रेट हाइड्रेट के प्रकार। हमने बात की कि भाई रासायनिक संरचना के आधार पर कार्बोहाइड्रेट के प्रकार, केमिकल स्ट्रक्चर रासायनिक, ठीक है, केमिकल स्ट्रक्चर रासायनिक संरचना के आधार पर टाइप्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट, यानी कि कार्बोहाइड्रेट के प्रकार कितने प्रकार होते हैं भाई? मैंने कहा ये प्रकार होते हैं तीन, और ये तीन प्रकार जो होते हैं ये कौन-कौन से होते हैं? तो देखिए सबसे पहले हम बात कर रहे हैं पहले नंबर, नंबर पहले पे क्या है? सबसे पहला नंबर जो है वो है मोनोसेकेराइड। तो भाई पहले का नाम क्या है? मोनोसेकेराइड। पहले का नाम क्या है? मोनोसेकेराइड। दूसरे नंबर पे जो है उसका नाम यहां है ओलिगो, ओलिगो आगे ऐसे के ऐसे लिखना है, सैकेराइड, ओलिगोसैकेराइड। और तीसरे नंबर पे जो है उसका नाम है भाई पोली, पॉलीसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड। ओलिगो, यहां इसको या इसको हम डाइसैकेराइड भी बोल सकते हैं, डाइसैकेराइड, डाइसैकेराइड। दोबारा से ध्यान देंगे, हमने कहा रासायनिक संरचना के आधार पर हम कार्बोहाइड्रेट के प्रकार पढ़ रहे हैं बेटा। ये तीन प्रकार के होते हैं, नंबर एक पे मोनोसेकेराइड, नंबर दो पे ओलिगोसेकेराइड या डाइसेकेराइड, और तीसरे पे नंबर पे क्या है, पॉलीसेकेराइड। देखो अब इनमें डिफरेंस कैसे भाई, किस आधार पर डिफरेंस किया गया, तो देखिए यहां इनके अंदर कार्बोहाइड्रेट के अणुओं के आधार पर, कार्बोहाइड्रेट के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उन अणुओं के आधार पर इनका डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, इनका विभाजन किया गया है। तो वो कैसे किया गया है भाई, यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो मोनोसेकेराइड हम किसको कहेंगे भाई, मोनोसेकेराइड कहेंगे जिसके अंदर कार्बोहाइड्रेट का केवल एक अणु पाया जाता है। कितना अणु? एक अणु। किसका? कार्बोहाइड्रेट का। अगर एक अणु ही कार्बोहाइड्रेट का है तो फिर हम उसको क्या नाम देंगे भाई, तो हम उसको नाम देंगे क्या, मोनोसेकेराइड। क्या नाम देंगे भाई, मोनोसेकेराइड। अगर एक अणु कार्बोहाइड्रेट का है तो क्या कहेंगे, मोनोसेकेराइड। देखो डाई, ये डाई नाम सुना सुना सा लग रहा है भाई, हमने दसवीं क्लास में पढ़ा था, डाई आया था, di tri tetra penta hexa hepta, ठीक है, नॉन डेक तक पढ़ा था, डेक दस नंबर पे डेक होता है, तो यानी कि वहीं से है ये डाई। डाई का मतलब दो होता है, ट्राई यानी तीन होता है, टेट्रा यानी चार होता है, पेंटा यानी पांच। तो ऐसे ही सीधी सी यहाँ पे आपको पता चल रहा है डाई, यहाँ पे इसको डाई नाम दे रहे हैं कि इसका मतलब है कि इसमें एक तो हो नहीं सकता भाई, एक नहीं हो सकता तो कितने हो सकते हैं, दो होंगे, दो अणु। मगर ऐसे नहीं कि दो ही अणु होंगे, अगर दो अणु है जर्नल वे में दो होते हैं, इसीलिए इसको डाइसेकेराइड कह रहे हैं। जर्नल में क्या होता है, दो होते हैं। अगर तीन हो गए, तीन अणु अगर इसमें है तो फिर डाई के बजाय फिर ट्राई हो जाएगा नाम, चार है तो फिर टेट्रा, पांच है तो फिर पेंटा, छह है तो फिर हेक्सा, ऐसे इनके नाम चेंज हो जाएंगे। तो यानी कि दो अणु से दो अणु कम से कम होने चाहिए और अधिकांश अणुओं की संख्या इसके अंदर कितनी होनी चाहिए, दो अणु से दो अणु से लेकर दस अणु, कितने अणु भाई? दस। दस नंबर को क्या बोलते हैं? डेक बोलते हैं, डेक। दो से दो अणु से दस अणु तक कार्बोहाइड्रेट की संख्या होती है। दो से लेके, यहां इसको यहीं तक बात कर रहा हूं, दो से दस अणु तक कार्बोहाइड्रेट की संख्या, कार्बोहाइड्रेट अणु की संख्या होती है। कार्बोहाइड्रेट किसकी होती है? कार्बोहाइड्रेट किसकी होती है भाई? कार्बोहाइड्रेट दस अणु, दो अणु से दस अणु तक कार्बोहाइड्रेट पाए जाते हैं, पाए जाते हैं। और अगर देखो हमने क्या कहा, ओलिगो दोबारा से देखेंगे यहाँ पे, ओलिगो या डाइसेकेराइड को उसमें क्या होता है कि इसमें दो से लेके कितने अणु होते हैं भाई, दस अणु तक पाए जाते हैं। और लास्ट में उसके बाद क्या बचता है, पॉलीसेकेराइड। तो इसका मतलब साफ सा है कि इसमें ग्यारह से ग्यारह अणु, ग्यारह अणु से कम से कम कितने होने चाहिए, ग्यारह, कम से कम कितने होने चाहिए, ग्यारह। अगर दो से लेके दस अणु है तो वो उसका नाम क्या होगा, ओलिगो। और अगर केवल एक है तो फिर उसका नाम क्या होगा, मोनो। उसका नाम क्या होगा, मोनोसेकेराइड। और उसके बाद अगर ग्यारह से, ठीक है, अगर ग्यारह अणु अगर हैं तो ग्यारह से अनंत, अनंत, इनफाइनाइट, अनंत जितने भी अणु होंगे वो सभी के सभी बेटा किसमें होंगे, पॉलीसेकेराइड में। किसमें होंगे, पॉलीसेकेराइड में होंगे। तो याद रखना है, हमने दोबारा से बात कर रहे हैं कि भाई रासायनिक संरचना के आधार पर कार्बोहाइड्रेट के प्रकार तीन प्रकार के ये होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के। पहला कौन सा है भाई, पहला कौन सा है, ध्यान देंगे, पहला कौन सा है, मोनोसेकेराइड। कौन सा है भाई, मोनोसेकेराइड। इसमें कौन सा है, मोनोसेकेराइड में क्या है कि इसके अंदर केवल एक अणु होता है, एक अणु कार्बोहाइड्रेट का होता है। ओलिगोसेकेराइड में क्या होता है कि कम से कम कितने अणु होते हैं, दो अणु होते हैं, और दो से लेके कितने होते हैं, दस अणु तक पाए जाते हैं। अगर दस अणु तक है तो उसका नाम क्या होगा, फिर उसका नाम होगा बेटा ओलिगोसेकेराइड। और अगर फिर ग्यारह से, ग्यारह से लेके फिर कितने भी सैकड़ों, ठीक है, सैकड़ों अणु हो सकते हैं, सौ अणु हो सकते हैं, दो सौ हो सकते हैं, पांच सौ हो सकते हैं, हजार हो सकते हैं, ठीक है, तो कितने भी अणु अगर हैं तो फिर वो किसमें जाएगा, पॉलीसेकेराइड में। फिर वो किसमें जाएगा भाई, पॉलीसेकेराइड में। तो इस प्रकार से यानी कि तीन प्रकार के क्या है, तीन प्रकार के ये सेकेराइड होते हैं, यानी कार्बोहाइड्रेट होते हैं। अब यदि हम बात करें यहाँ पे तो देखो देखो पॉलीसेकेराइड ये काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। पॉलीसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड में हम बात करेंगे आगे कौन कौन से पॉलीसेकेराइड होते हैं उनकी मैं आगे बात कर रहा हूं कि <clears throat> यहाँ पे कुछ पॉलीसेकेराइड जो इंपॉर्टेंट है मैं उनके नाम बता रहा हूं आपको। पहला पॉलीसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड के कुछ उदाहरण दे रहा हूं मैं आपको। पॉलीसेकेराइड जो है, पॉलीसेकेराइड देखो मोनोसेकेराइड और ओलिगोसेकेराइड, इनके कोई विषय जैसे ग्लूकोज है, ठीक है, ये एक किसका उदाहरण है, ये इसका ये उदाहरण है किसका, मोनोसेकेराइड का। इसके साथ जैसे हम बात करें डाइसेकेराइड में, जैसे डाइसेकेराइड है, ट्राई, टेट्रा, पेंटा, ये सभी जो उदाहरण होंगे वो किसके होंगे, ओलिगो के उदाहरण होंगे। और यहाँ जो मेन जो इंपॉर्टेंट जो इंपॉर्टेंट है वो किसके हैं, पॉलीसेकेराइड के उदाहरण कुछ इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं इनके पे ज्यादा फोकस करना है आपको। और इनके एग्जाम्पल्स की अगर बात करें, उदाहरण, कुछ उदाहरण है इनके प्रमुख, जैसे आप सभी ने नाम सुना होगा सेल्यूलोज का, सेल्यूलोज, सेल्यूलोज पहला क्या है, सेल्यूलोज। दूसरे नंबर पे आपने नाम सुना होगा काइटिन का, काइटिन। तीसरे नंबर पे आपने नाम सुना हो तो वो है भाई हिपेरिन, क्या है, हिपेरिन। चार नंबर पे अगर आपने नाम सुना हो तो वो है स्टार्च, हाँ बिल्कुल, जिसे मंड भी कहते हैं, क्या कहते हैं भाई, मंड भी कहते हैं। और पांचवें नंबर पे बेटा है, नाम सुना हो तो उसका नाम है ग्लाइकोजन, क्या है, ग्लाइकोजन। ये प्रमुख पांच प्रमुख क्या है, ये ये पॉलीसेकेराइड है भाई। पांच प्रमुख क्या है, ये पॉलीसेकेराइड है। पहला क्या है, सेल्यूलोज है, दूसरा काइटिन होता है, तीसरा हिपेरिन होता है, चौथा स्टार्च या मंड होता है, और पांचवा क्या होता है, ग्लाइकोजन। देखो वैसे ये पांचों के पांचों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। सेल्यूलोज देसी भाषा में इसे क्या कहते हैं भाई, घास कहते हैं, घास। जो हमारे खेतों में घास उगी होती है वो ही साइंस की भाषा में उसी को सेल्यूलोज बोल रहे हैं। उसको क्या बोल रहे हैं, सेल्यूलोज। आपको पता है कि हमारे शरीर में, मानव शरीर में सेल्यूलोज का पाचन नहीं होता है। मानव शरीर में सेल्यूलोज का पाचन नहीं होता, वही जंतुओं में होता है, मवेशियों में होता है केवल। किसमें होता है, मवेशी। मवेशी किसे कहते हैं? मवेशी वे जंतु होते हैं जो हमें दूध देते हैं। क्या देते हैं? दूध। जैसे कि जैसे कि गाय, भैंस, बकरी। आपको पता है ये क्या खाते हैं? ये घास खाते हैं। और घास खाते हैं क्योंकि इनके शरीर में घास का पाचन हो जाता है। भाई आप सोच रहे होंगे तो हमारे शरीर में क्यों नहीं होता घास का पाचन? क्योंकि हम घास खाते ही नहीं है। ट्राई भी मत करना घास खाने की, ठीक है। अगर घास खाते भी हैं तो हमें उल्टी हो जाएगी, और हमारे शरीर में गलती से अगर कुछ परसेंट घास चली भी जाती है तो भी उसका पाचन नहीं होगा, क्योंकि हमारे शरीर के अंदर, यानी कि हम बात करें तो यानी कि एक पा, यानी कि एक हमारे आगे टॉपिक आएगा ये, वैसे हम पढ़ेंगे पाचन तंत्र, हमारे शरीर का पाचन तंत्र पढ़ेंगे। उस पाचन तंत्र में आपको और ज्यादा बहुत ही अच्छे से क्लियरली रूप से डिफाइन करेंगे कि क्यों नहीं होता है। बाकी यहाँ थोड़ा सा बता रहा हूँ क्योंकि हमारे शरीर के अंदर जो पाचन तंत्र है उसमें यहाँ पे उसका एक पार्ट है और उस पार्ट का नाम है लार्ज इंटेस्टाइन, यानी कि बड़ी आंत। और बड़ी आंत का एक पार्ट होता है, उसका नाम होता है सीकम। क्या होता है बेटा? सीकम। और वो सीकम जो भाग होता है वो ही पाचन करता है किसका? सेल्यूलोज का। वो किसका करता है? सेल्यूलोज का। ये बात सही है कि हमारे शरीर में भी सीकम भाग है, मगर फिर क्यों नहीं कर रहा वो पाचन, क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि हमारे शरीर में जो सीकम भाग है, बड़ी आंत का पहला भाग, बड़ी आंत का सबसे ऊपर का भाग जो होता है उसी को बोलते हैं सीकम। और वो जो सीकम भाग है वो हमारे शरीर में पाचन इसलिए नहीं करता क्योंकि वो हमारे शरीर का एक अवशेषी भाग है। कैसा भाग है? अवशेषी। अब आप अवशेषी तो समझते ही है, जो कोई मतलब अवशेष है, कोई काम नहीं होता उसका। तो यानी कि इसीलिए मानव शरीर में पाचन नहीं होता है किसका? सेल्यूलोज का। आपने नाम सुना होगा कोशिका भित्ति, सेल वॉल क्या होती है? कोशिका भित्ति। इसीलिए देखो मैंने कहा ये पांचों के पांचों इंपॉर्टेंट है भाई, इसीलिए मैं इनको थोड़ा सा बता रहा हूं आपको। क्वेश्चन आते हैं यहां से एग्जामों में, यहां से बहुत सारे क्वेश्चन पुटअप होते हैं, इसीलिए बता रहा हूं, ध्यान से सुने। सेल्यूलोज के ऊपर पहला क्वेश्चन यहां बनता है क्या कि मानव शरीर में कौन से यानी कौन से कार्बोहाइड्रेट का मानव शरीर में पाचन नहीं होता है? तो आपको क्या करना है, सेल्यूलोज का पाचन नहीं होता भाई। वह कौन सा पॉलीसेकेराइड है जिसमें जिसका मानव शरीर में पाचन नहीं होता? तो वहां पे आपको क्या करेंगे, यहां पे आपको करना है सेल्यूलोज। सेल्यूलोज का पाचन हमारे शरीर में नहीं होता है। दूसरे नंबर पे इसका जो क्वेश्चन बनता है कि वो है कि कोशिका भित्ति, नाम सुना होगा आपने, कोशिका के बारे में बात करेंगे आगे और बताएंगे। कोशिका भित्ति जिसको हम बोलते हैं क्या, क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं cell, W A double L, cell wall. इसको क्या बोलते हैं बेटा? Cell, W A double L, cell wall कहा जाता है इसे, कोशिका भित्ति। और जो कोशिका भित्ति का जो आवरण होता है, लेयर जो होता है, लेयर आवरण, तो कोशिका भित्ति का जो आवरण है वो भी किससे बना होता है भाई? सेल्यूलोज से बना होता है। किससे बना होता है? सेल्यूलोज से। कोशिका भित्ति का जो आवरण है वो किसका बना होता है? सेल्यूलोज का। मगर अगर आपको ये पूछ ले कि भाई जो कवक होते हैं, कवक, कवक, कवक जो होते हैं इनकी कोशिका भित्ति जो होती है वो किस पदार्थ की बनी होती है? वहां आपको सेल्यूलोज नहीं करना, केवल कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की, केवल और केवल पेड़ पौधों की। पेड़ पौधे जो होते हैं उनकी कोशिकाओं में ऊपर जो आवरण होता है उसी को क्या बोलते हैं? कोशिका भित्ति कहते हैं। और ये कोशिका भित्ति जो होती है वो बनी होती है किसकी भाई? सेल्यूलोज की। मगर अगर कवक के बारे में आपको पूछ ले, ठीक है, ये ssc सीजीएल में आया है कई बार कि भाई कवक जी, कवक जो होता है, ठीक है, फंजाई इन्हें कहते हैं फंजाई, और कवक जो होते हैं इनकी कोशिका भित्ति जो होती है वो किस पदार्थ की बनती है? तो वहां सही जवाब होगा क्या? वहां सही जवाब होगा काइटिन। क्या होगा भाई? काइटिन होगा वहां पे। क्या होगा? काइटिन, जो हमारा यहाँ पे सेकंड नंबर पे है काइटिन। और काइटिन भी एक प्रकार का क्या है भाई? पॉलीसेकेराइड है। क्या है? पॉलीसेकेराइड। तो याद रखना है कि सेल्यूलोज के ऊपर दो इंपॉर्टेंट यानी दो तीन क्वेश्चन जो बनते हैं वो इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन मैंने बताया अभी क्या कि भाई पॉलीसेकेराइड निम्न में से, यानी कि निम्न में से कौन सा पॉलीसेकेराइड जो है उसका मानव शरीर में पाचन नहीं होता, तो वहां पे आपको करना है सेल्यूलोज। उसके बाद हमने कहा कि भाई पेड़ पौधों में जो कोशिका भित्ति होती है, सेल वॉल जो होती है वो किसकी बनी होती है, यानी कि सेल्यूलोज की बनी होती है। और उसके बाद में अगर आपको पूछ लिया जाए फंजाई कवक जो होते हैं उनकी कोशिका भित्ति किस पदार्थ की बनी होती है, वो वो काइटिन की बनी होती है भाई। किसकी होती है? काइटिन की बनी होती है। तीसरे नंबर पे अगर हम बात करें यहाँ पे, तीसरे नंबर पे यदि हम बात करें हिपेरिन की, हिपेरिन, ये हिपेरिन क्या है भाई? ये हिपेरिन हमारे ब्लड के अंदर, हमारे ब्लड के अंदर पाया जाने वाला एक कैसा पदार्थ है? एक पदार्थ है प्रतिस्कंदित। ये हमारे ब्लड में पाया जाने वाला कैसा पदार्थ है भाई? प्रतिस्कंदित पदार्थ है। क्या है प्रतिस्कंदित पदार्थ? ये हिपेरिन। क्या है भाई? हिपेरिन हमारे शरीर के अंदर पाया जाने वाला एक ऐसा पदार्थ है प्रतिस्कंदित। क्या मतलब है भाई इसका? तो इसका मतलब है कि ये हमारे ब्लड को जमने से रोकता है। हमारा ब्लड अत्यधिक ठंड में भी अगर जमता नहीं है तो वो किसकी वजह से नहीं जमता? हिपेरिन की वजह से। अगर हमारे ब्लड में हिपेरिन को निकाल दिया जाए, अगर ब्लड से हिपेरिन क्या हो जाए, अलग हो जाए, तो फिर हमारा ब्लड क्या होगा? जम जाएगा। तो याद रखें, ब्लड को जमने से रोकने वाला पदार्थ जो है उसी को बोलते हैं प्रतिस्कंदित पदार्थ। और ये प्रतिस्कंदित पदार्थ जो होता है उसका नाम क्या है भाई? हिपेरिन। अगला जो है चार नंबर पे स्टार्च की बात कर रहे हैं, मंड। ये मंड क्या है? जितने भी पेड़ पौधे होते हैं सभी पेड़ पौधों के अंदर जो भोजन इकट्ठा होता है वो भोजन जो होता है उसी का नाम क्या होता है? स्टार्च या मंड होता है। तो याद रखेंगे पेड़ पौधों का संचित भोजन क्या कहलाता है? स्टार्च या मंड कहलाता है। पेड़ पौधों का संचित भोजन क्या कहलाता है? स्टार्च या मंड कहलाता है। अब बच गए कौन? अब बच गए कौन भाई? पेड़ पौधों की बात हो गई कि ये तो पेड़ पौधों का भोजन है, पेड़ पौधों का, ठीक है, पेड़ पौधों का संचित भोजन, भोजन, पेड़ पौधों का संचित भोजन जो है वो क्या है भाई? स्टार्च या मंड होता है। अब पेड़ पौधों के अलावा बच गए कौन? जंतु बच गए भाई, जंतु, ठीक है, यानी कि प्राणी बच गए, और प्राणियों में मनुष्य भी शामिल है। तो यानी कि जितने भी प्राणी होते हैं अधिकांश सभी प्राणियों का संचित भोजन जो होता है वो क्या होता है? ग्लाइकोजन। वो क्या होता है भाई? ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन पे देखो एग्जाम में क्वेश्चन आया था कि, कि उपवास, देखो ध्यान से सुने क्वेश्चन को, क्या क्वेश्चन आया था? उपवास के दौरान, किसके दौरान? उपवास के दौरान। देखो मैं प्रत्येक क्वेश्चन को बोर्ड पे लाइन यानी कि लिख नहीं सकते हैं, इसीलिए मैं आपको बिल्कुल बोर्ड के यानी कि एकदम बोल के बता रहा हूं कि भाई क्वेश्चन था कि उपवास, उपवास आप समझते हैं, व्रत करते हैं, उस व्रत के दौरान यानी उपवास के दौरान हमें ऊर्जा कहाँ से मिलती है, ऊर्जा हमें कौन देता है, ठीक है। तो वहां सही जवाब था ग्लाइकोजन। अगर महिलाएं व्रत करती हैं तो यानी कि उस दिन, आपको पता है जब व्रत करती हैं, ऐसे थोड़ी है भाई व्रत करती है तो वो उठती नहीं है उस दिन, आपको पता है रेगुलर रूप से वो डेली यानी कि डेली यू यानी कि जो दिनचर्या है उस हिसाब से वो काम करती है। तो यानी कि उनके अंदर जो, या फिर कोई भी आदमी जैसे अनशन, अन्ना हजारे जी थे, आपको पता है अन्ना हजारे जी काफी दिन तक जैसे उनको जाने जाते हैं, अन्ना हजारे को क्यों जानते हैं भाई, आपको पता है काफी वो महापुरुष हैं, अच्छे वो हैं, और वो जब से ज्यादा जो उनको जानने का वो है अनशन, अनशन पे वो लोग यानी कि वो काफी सारी अपने कमेटी के साथ बैठे थे। तो इसीलिए देखो अन्ना हजारे, अब उस टाइम में उनको अनशन, ये नाम सुना है आपने कि अनशन का मतलब है कि अन्न नहीं खा रहे हैं। अब अन्न नहीं खा रहे हैं तो फिर भी देखो आओ कुछ दिनों तक जीवित रह सकते हैं हम, अगर एक महीना भी अगर हम कुछ नहीं खाएं, ठीक है, मगर पानी वगैरह पिए, बाकी भोजन अगर नहीं करेंगे तो मरेंगे नहीं हम। तो कहने का मतलब है उस दौरान हमें जो एनर्जी मिलेगी वो कहां से मिलेगी भाई? ग्लाइकोजन से। इसीलिए ग्लाइकोजन को कहा जाता है जंतुओं का संचित ईंधन, जंतुओं का संचित ईंधन। तो पेपर में अगर क्वेश्चन आ जाए दोबारा कि भाई जंतुओं का संचित ईंधन क्या है? ग्लाइकोजन। जबकि पेड़ पौधों का संचित ईंधन क्या है बेटा? पेड़ पौधों का संचित ईंधन क्या है? स्टार्च या मंड। तो यानी कि शायद ये पांचों जो मैंने बताए इनके काम समझ में आए होंगे आपको। सबसे पहले हमने सेल्यूलोज की बात की, काइटिन, हिपेरिन, स्टार्च या मंड और ग्लाइकोजन। कोई टेंशन नहीं है इनका, यानी आगे भी कई जगह ये काम आएंगे, कई टॉपिकों में इनका नाम आएगा, ठीक है। सेल्यूलोज की अलग से बात करेंगे हम, ठीक है। काइटिन की भी आगे बात करेंगे, हिपेरिन हमारा ब्लड वाला जो टॉपिक होगा उस ब्लड में हिपेरिन को और ज्यादा और अच्छे से बताएंगे, ठीक है। ग्लाइकोजन, स्टार्च, मंड, ये भी आगे इनका भी यानी कि हम आगे और चर्चा करेंगे, तो यानी कि आपको देखना है। अब आगे हम बात कर रहे हैं थोड़ी सी और कि भाई कार्बोहाइड्रेट हमारा यानी कि टॉपिक चल रहा है, मेन क्या चल रहा है हमारा मेन टॉपिक, वो मेन टॉपिक जो हमारा है उसका नाम आपको पता होना चाहिए। हम पढ़ रहे हैं कार्बोहाइड्रेट, बहुत ही मोस्ट टॉपिक है ये, पूरा ही कंप्लीट हमने हमने बताया था शुरू में कार्बोहाइड्रेट जिसको हम बोलते हैं कार्बोज, ये टॉपिक हमारा चल रहा है। मेन टॉपिक हमारा पोषक तत्व है। पोषक तत्व और पोषक तत्वों में हम पहले नंबर का पोषक तत्व पढ़ रहे हैं और उसका नाम क्या है भाई, उसका नाम क्या है, उसका नाम है कार्बोहाइड्रेट। क्या है भाई, कार्बोहाइड्रेट। अब देखो ये जो मोनोसेकेराइड जो होते हैं, अभी मैंने बताया कि भाई उनको तीन भागों में बांटा गया, मोनो, ओलिगो और पॉलीसेकेराइड। मोनोसेकेराइड, ओलिगोसेकेराइड और पॉलीसेकेराइड। ये जो मोनोसेकेराइड जो होते हैं, मोनोसेकेराइड और यहां तक कि ओलिगोसेकेराइड, ये जो एक सर यानी ये सेकेराइड जो होते हैं आपस में मिलकर ये निर्माण करते हैं किसका, शुगर। शुगर बोले तो शर्करा, शर्करा, S U G A R, sugar. Sugar यानी क्या होता है भाई, शर्करा, शर्करा। ये शर्कराओं का निर्माण भी कौन करते हैं, कार्बोहाइड्रेट से ही होता है। याद रखें शर्कराओं का जो निर्माण होता है वो किससे होता है, कार्बोहाइड्रेट से ही होता है। तो यानी कि हम ये भी कह सकते हैं कि जो शर्करा है वो वास्तव में क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। तो यानी कि अब यहां शर्कराओं से जुड़े हुए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन जो सबसे ज्यादा और सबसे ज्यादा बार एग्जामों में पूछा जा, जा चुका है, शर्करा से जुड़ा हुआ आपको पता होगा, आपको याद होगा, और शर्कराओं से जुड़ा हुआ काफी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो एक बार पूछा गया, एक बार नहीं बहुत बार पूछा गया। और वो क्वेश्चन क्या है कि प्रकृति की सबसे मीठी शर्करा क्या है, आप बताएंगे मेरे को, प्रकृति की सबसे मीठी शर्करा कौन सी होती है? प्रकृति की सबसे मीठी शर्करा। क्वेश्चन लिख ही रहा हूं भाई मैं, आप नोट कर सकते हो ये क्वेश्चन को कि प्रकृति काफी बार आ चुका है, प्रकृति की सबसे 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 मीठी, प्रकृति की सबसे मीठी शर्करा, शर्करा कौन सी होती है, कौन सी, कौन सी होती है? प्रकृति की सबसे मीठी शर्करा कौन सी होती है? ऑप्शन, ऑप्शन लिख रहा हूं मैं। ऑप्शन ए नंबर एक है ग्लूकोज, नंबर एक है ग्लूकोज, नंबर बी लिख रहा हूं मैं जिसका नाम है फ्रक्टोज। बताएं आपके दिमाग में क्वेश्चन आ गया हुआ यानी कि चल रहा है ग्लूकोज। नंबर दो यानी कि बी नंबर पे लिखा फ्रक्टोज, नंबर सी है माल्टोज, माल्टोज, माल्टोज और डी ऑप्शन में मैं लिख रहा हूं यानी कि ये है क्या, लैक्टोज, लैक्टोज। चार ऑप्शन है आपके सामने, सेम ऐसे ही क्वेश्चन आएगा पेपर के अंदर, तो याद रखेंगे सेम ऐसे ही क्वेश्चन आएगा कि यानी कि ये जो क्वेश्चन है बिल्कुल आया हुआ है। आप देखेंगे आपको पुराने पेपर्स के अंदर आप देखेंगे आपको ये कई जगह मिलेगा, कई एग्जामों में आ गया है ये क्वेश्चन। याद रखेंगे क्या है क्वेश्चन कि भाई प्रकृति की सबसे मीठी शर्करा का नाम क्या है या प्रकृति की सबसे मीठी शर्करा कौन सी होती है। सही जवाब क्या है आपको भी पता होगा, और अगर नहीं पता तो वो आपको पता होना चाहिए वो क्या है भाई, फ्रक्टोज। क्या है बेटा, फ्रक्टोज। याद रखेंगे फ्रक्टोज। फ्रक्टोज जो है ये प्रकृति की क्या है बेटा, सबसे मीठी शर्करा है, याद रखें। एक और क्वेश्चन यहां एक और बनता है, एक और पूछा जाता है पेपरों में कि भाई प्रकृति का सबसे मीठा पदार्थ। यहां बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग होती है, लोग बाग क्वेश्चन को सही से नहीं पढ़ते और गलत करते हैं। देखो पेपर में हमें टाइम मिलता है, ठीक है, ये बात सही है कि देखो पेपर जो बनाने वाले होते हैं इतना नहीं है कि उसको बहुत ज्यादा ही यानी कि वो उतना लेंथी वो नहीं होता है टाइम उस, यानी कि अगर जिसको आता है उसके लिए वो टाइम सफिशियंट होता है। तो देखो हम यहाँ बात कर रहे हैं सेम ऐसे ही बिल्कुल क्वेश्चन, थोड़ा सा फर्क है, ठीक है, और इसमें गलत करते हैं अधिकांश लोग। सेकंड नंबर पे मैं एक और क्वेश्चन नोट कर रहा हूं यहाँ पे, और वो है सबसे सबसे मीठा सबसे मीठा रासायनिक केमिकल, केमिकल यानी कि रासायनिक, सबसे मीठा रासायनिक पदार्थ, केमिकल मैटर, रासायनिक पदार्थ, सबसे मीठा रासायनिक पदार्थ कौन सा होता है, कौन सा होता है, सबसे मीठा रासायनिक पदार्थ कौन सा होता है। देखो ऊपर दोनों क्वेश्चनों में बहुत ज्यादा डिफरेंस है, मगर कुछ लोगों को डिफरेंस नजर नहीं आता और नजर नहीं आने की वजह से इसको कर देते हैं बेटा क्या गलत। आपको गलत नहीं करना। देखो ऊपर का क्वेश्चन है प्रकृति की सबसे मीठी शर्करा कौन सी होती है, और वहां पे आपको क्या करना है, वहां पे आपको करना है फ्रक्टोज करना है। सबसे मीठी शर्करा का नाम क्या है, फ्रक्टोज। और मगर यदि आपसे पूछ ले कि भाई सबसे मीठा रासायनिक पदार्थ कौन सा होता है, तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट इसका उत्तर लिख रहा हूं और इसका नाम है बेटा सैकेरीन। क्या है भाई, सैकेरीन। क्या है बेटा, सैकेरीन है। इसको हम जनरल वे में किस नाम से जानते हैं, आप जानते होंगे इसे क्या, क्या, क्या कहते हैं भाई, इसको बोल सकते हैं हम S U G A R sugar, F एफ आर डब्ल्यू यानी कि शुगर फ्री, ठीक है। शुगर फ्री के पाउच आते हैं, देखते हैं अपने दुकान पे देखें शुगर फ्री, वही होता है सैकेरीन, याद रखें। तो याद रखें यहाँ क्वेश्चन यानी कि इंपॉर्टेंट है कि भाई सबसे मीठा रासायनिक पदार्थ जो होता है वो कौन सा होता है, और आपको उत्तर में करना है सैकेरीन। क्या करना है भाई? सैकेरीन करना है। तो याद रखें सबसे मीठी शर्करा तो कौन सी है? फ्रक्टोज। सबसे मीठा रासायनिक पदार्थ कौन सा है? सैकेरीन, याद रखें। देखो सैकेरीन जो होता है वो उन लोगों को दिया जाता है जिनके डायबिटीज होता है। क्या होता है? डायबिटीज। डायबिटीज आपने नाम सुना होगा, बहुत ही फेमस बीमारी है डायबिटीज, बहुत से लोगों के है, ठीक है। ये बच्चों से लेके और बूढ़ों तक किसी के भी हो सकती है। इसीलिए याद रखें डायबिटीज वाले जो लोग होते हैं उनको मीठी चाय पीने की भी इजाजत नहीं होती है। वो मीठी चाय नहीं पीते, वो फीकी चाय पीते हैं। और जब मीठी चाय नहीं पीते तो इसका मतलब है कि रसगुल्ले तो खा ही नहीं सकते किसी हालत में भी, ठीक है। अगर उनकी इच्छा हो रही है गुलाब जामुन खाएं, वो नहीं खा सकते। अगर खाएंगे तो आपको पता है दस बारह पंद्रह दिन खाएं, उसके बाद में फिर लोग बाग उनके, ठीक है, फिर नीचे लोग बाग जो हैं वो उनके गुलाब जामुन खाने के लिए आएंगे फिर, ठीक है। तो हमें यानी कि याद रखना है सैकेरीन जो होता है ये केवल और केवल वैसे बनाया गया है किसके लिए? ये बनाया गया है जिनके डायबिटीज है, मधुमेह रोग है, उनके लिए, ठीक है। और यानी कि हम बात करें वैसे ऐसे कोई बात नहीं है कि भाई वही लोग खा सकते हैं, आप भी खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी खा सकता है इसे, मगर स्पेशली ये उनकी भावनाओं की कदर करने के लिए। किसकी भावना की कदर? किसकी? जिन व्यक्तियों के डायबिटीज, मधुमेह, ठीक है, मेलाइटस, कई नाम है इस रोग के, हम रोग पढ़ेंगे तब वो आपको और बताएंगे अच्छे से। तो याद रखें डायबिटीज वाले जो रोग होते हैं यानी कि मरीज होते हैं, सॉरी, उनको दिया जाता है। कब दिया जाता है? जब उनको क्या है, जब उनको क्या इच्छा हो रही हो, मीठा खाने की इच्छा हो रही हो, ठीक है भाई। किसी के भी, मैंने कहा डायबिटीज किसी के भी हो सकता है, अब कोई जरूरी थोड़ी है कि भाई जिसको मीठा पसंद नहीं हो उसी के डायबिटीज हो। किसी ऐसे भी व्यक्ति के डायबिटीज हो सकती है जिसको रसगुल्ले बहुत ज्यादा पसंद है, जिसको, ठीक है, गुलाब जामुन बहुत ज्यादा पसंद है। भाई जिसके गुलाब जामुन बहुत ज्यादा पसंद है उस ऐसे व्यक्ति के अगर डायबिटीज हो गई वो तो फिर जिंदगी भर बेचारा खा ही नहीं सकता गुलाब जामुन, ठीक है। बहुत से ऐसे भी दोस्त होते हैं, फिर वो चिढ़ाएंगे, बहुत से लोग होते हैं ऐसे शादी पार्टी में गए, ले बेटा खा रहा है गुलाब जामुन, ठीक है, क्योंकि वो पता है ये खा नहीं सकता, इसको चिढ़ा तो ले हम। तो यानी कि देखो उन्हीं की भावनाओं की कदर करने के लिए बनाया गया एक ऐसा पदार्थ क्या, सैकेरीन। अब इस पदार्थ को अगर वो गुलाब जामुन में डालकर खाएगा तो उसे बिल्कुल मीठे का मजा आएगा और ये मीठे का काम भी नहीं करता। तो याद रखें कि सबसे मीठा जो रासायनिक जो पदार्थ होता है वो क्या होता है बेटा, सैकेरीन होता है, ठीक है। तो यानी कि ये है शर्कराएं।
और भी कई प्रकार की शर्कराएं होती हैं, ठीक है। हम बाकी बात करेंगे, ये मोस्ट बात थी शर्करा से जुड़ी हुई कि सबसे मीठी शर्करा का नाम क्या है, तो सबसे मीठी शर्करा का नाम क्या है भाई? फ्रक्टोज है। सबसे मीठा रासायनिक पदार्थ कौन सा है, तो वो क्या है भाई? सैकेरीन है। वो क्या है? सैकेरीन। देखिए इसके बाद कुछ और भी प्रमुख शर्कराएं हैं, ठीक है, उनकी हम बात करेंगे और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट शर्कराएं हैं। पांच छह शर्कराएं जो भी हैं उनका मैं नाम यहाँ आपको बता रहा हूं, उनको किस नाम से उनको जानते हैं, किस नाम से उन्हें यानी कि बोला जाता है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो ध्यान देंगे। हम बात करेंगे यहाँ पे कुछ प्रमुख शर्कराओं की और उनको किस नाम से जाना जाता है। <clears throat> तो यानी कि कुछ प्रमुख शर्कराएं, कुछ प्रमुख शर्कराएं, सम इंपॉर्टेंट शुगर्स, कुछ प्रमुख शर्कराओं की मैं यहां बात कर रहा हूं, कुछ प्रमुख शर्कराएं। देखो कुछ प्रमुख शर्कराओं में सबसे पहले एक का, का आपको नाम पता चल गया कि भाई फ्रक्टोज है। फ्रक्टोज एक ऐसी शर्करा जो सबसे मीठी शर्करा है। देखो यहां पे हम बात कर रहे हैं पहले नंबर पे जो है उसका नाम है ग्लूकोज। उसका नाम क्या है भाई? ग्लूकोज एक प्रकार की शर्करा है। दूसरे नंबर पे यदि मैं बात करूं तो उसका नाम है जैसे फ्रक्टोज, तो फ्रक्टोज भी क्या है? एक शर्करा है फ्रक्टोज। तीसरे नंबर पे यदि मैं बात करूं तो वो है बेटा जैसे माल्टोज, माल्टोज, माल्टोज भी एक शुगर है, शर्करा है। तीसरे नंबर पे यदि मैं यानी कि चौथे पे बात करूं तो वो है बेटा जैसे लैक्टोज, लैक्टोज। पांचवें नंबर पे यदि मैं बात करूं तो वो है जैसे गैलेक्टोज, गैलेक्टोज, वो क्या है? गैलेक्टोज है। नेक्स्ट नंबर पे अगर मैं बात करूं छह नंबर पे और, तो वो है जैसे मैनोज, मैनोज, मैनोज भी क्या है? शर्करा है। तो यानी कि ये है कुछ प्रमुख शर्कराएं। ये क्या है बेटा? कुछ प्रमुख शर्कराएं हैं। पहली कौन सी है? ग्लूकोज है। दूसरी कौन सी है? फ्रक्टोज है। तीसरी क्या है? माल्टोज है। चौथी क्या है? लैक्टोज। पांचवी क्या है? गैलेक्टोज है। और छह नंबर पे क्या है? छह नंबर पे है मैनोज। क्या है? मैनोज। अब देखो पेपर में क्वेश्चन यहां से और कैसे पूछा जाता है और कैसा क्वेश्चन आता है पेपर में। आपको पूछा जाएगा कि भाई अंगूर की शर्करा किसे कहते हैं? निम्न में से अंगूर की शर्करा है कौन सी है, या कैसे भी देखो वो लैंग्वेज क्वेश्चन की कैसे देता है वो एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड है। बाकी आपको उस लैंग्वेज पे न जाके आपको मेन, ठीक है, उसका जो रहस्य है वो क्या पूछना चाह रहा है उसको, उस यानी कि क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है वो आपको उस चीज का यानी कि फोकस करना है। अगर हम बात करें यहाँ पे कि भाई अंगूर की शर्करा, किसकी शर्करा? अंगूर, तो यानी कि अंगूर की शर्करा कहते हैं यहां किसको? अंगूर की शर्करा। तो अंगूर की शर्करा, अंगूर की शर्करा किसे कहते हैं? ग्लूकोज को कहते हैं। किसको कहते हैं भाई? ग्लूकोज को कहते हैं। किसकी शर्करा? अंगूर, क्योंकि अंगूर में पाया जाता है भाई सबसे, ठीक है, इसीलिए इसको अंगूर की शर्करा कह रहे हैं। फ्रक्टोज, फ्रक्टोज को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं शहद। शहद जानते हैं सभी लोग, शहद, शहद शर्करा कहते हैं, या इसे एक और नाम से जानते हैं, इसे कह सकते हैं फलों की शर्करा। इसको क्या कह सकते हैं भाई? इसको फलों की शर्करा भी कह सकते हैं। तीसरे नंबर पे माल्टोज, माल्टोज को क्या कहते हैं? इसे बोलते हैं बीजों की शर्करा। किसकी शर्करा? बीजों की। बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें चल रही है भाई, नोट कर लें आप इन्हें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बीजों की शर्करा किसे कहते हैं? बीजों की शर्करा कहते हैं माल्टोज को। लैक्टोज, लैक्टोज को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं दुग्ध शर्करा। क्या कहते हैं इसे भाई? इसे कहते हैं दुग्ध, यानी कि दूध, यानी कि दूध की शर्करा कहते हैं, यानी कि ये दूध में पाया जाता है लैक्टोज सबसे ज्यादा, इसीलिए इसे दुग्ध की शर्करा कह रहे हैं। दुग्ध शर्करा इसे बोल रहे हैं, दुग्ध शर्करा। क्या बोल रहे हैं भाई? दुग्ध शर्करा इसे कह रहे हैं। उसके बाद में क्या क्या बच गया? कौन सी कौन सी बच गई? गैलेक्टोज और मैनोज, गैलेक्टोज और मैनोज। तो गैलेक्टोज और मैनोज, देखो ये अच्छी बात है कि इन दोनों को ही कहा जाता है लकड़ी की शर्करा। इन्हें क्या कहते हैं भाई? लकड़ी की शर्करा के नाम से भी इन्हें जानते हैं, लकड़ी की शर्करा। तो ध्यान दें, दोबारा से मैं बात कर रहा हूं, यहां बात कर रहे हैं ग्लूकोज, तो ग्लूकोज को क्या कहते हैं भाई? अंगूर की शर्करा इसे कहते हैं। क्या कहते हैं? अंगूर की शर्करा इसे कहते हैं। सेकंड नंबर पे क्या है? फ्रक्टोज। तो फ्रक्टोज को क्या कहते हैं? फ्रक्टोज को क्या कहते हैं भाई? फ्रक्टोज को कहते हैं फलों की शर्करा या शहद शर्करा कहते हैं। उसके बाद क्या है? माल्टोज है। माल्टोज को बोलते हैं किसकी शर्करा? बीजों की शर्करा। इसे क्या कह रहे हैं? बीजों की शर्करा। उसके बाद क्या है? लैक्टोज। उसके बाद क्या है? लैक्टोज। लैक्टोज को क्या कहते हैं? दुग्ध, यानी कि दूध की शर्करा। उसके बाद में क्या आता है? लैक्टोज के बाद कि लैक्टोज हो गया दूध की शर्करा। उसके बाद में है गैलेक्टोज और मैनोज। इन दोनों को ही हम क्या बोल सकते हैं? इनको लकड़ी की शर्करा के नाम से जानते हैं। तो ये है हमारी कुछ प्रमुख शर्कराएं, याद रखेंगे पेपर में इन्हीं में से पूछा जाएगा, वो कोई सा भी पूछ सकता है आपको, या तो चाहे अंगूर की शर्करा पूछ ले तो क्या करेंगे, ग्लूकोज करेंगे। अगर आपको पूछ ले शहद शर्करा कौन सी होती है या फलों की शर्करा कौन सी होती है, तो आपको क्या करना है भाई, वहां पे करना है फ्रक्टोज। क्या करना है, फ्रक्टोज। और अगर आपको पूछे कि भाई बीजों की शर्करा कौन सी होती है, तो बीजों की शर्करा कौन सी होती है, माल्टोज होती है। अगर आपको पूछ ले दूध की या दुग्ध शर्करा किसे कहते हैं, तो वो कहते हैं लैक्टोज को। किसको कहते हैं भाई, लैक्टोज को कहते हैं। उसके बाद में यदि आपको पूछ ले कि लकड़ी की शर्करा किसे कहते हैं, तो या तो गैलेक्टोज होगा या फिर मैनोज होगा, दोनों को ही हम लकड़ी की शर्करा के नाम से जान सकते हैं। ठीक है, तो यानी कि ये हमारा टॉपिक जो चल रहा था, क्या चल रहा था, कार्बोहाइड्रेट। इसका हमने यानी थोड़ी देर पहले मैंने एक बात बताई थी कि इसका काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई कार्बोहाइड्रेट का जो परीक्षण होता है या कार्बोहाइड्रेट की जो जांच होती है, उस जांच को क्या कहते हैं बेटा, मोलासेज कहते हैं। उस जांच को क्या कहते हैं, मोलासेज। ये क्वेश्चन आ चुका है, इसलिए याद रखना आपको। कार्बोहाइड्रेट का जो परीक्षण होती है यानी कि उसकी जो जांच होती है इस कार्बोहाइड्रेट की, उस जांच को हम क्या बोलते हैं भाई, मोलासेज के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, धन्यवाद। Okay, thank.